अलो बच्चों कैसे हैं आप लोग, welcome to today's edition, आज हम लोग solve कर रहे हारे सगरवाल का new composite mathematics एक्डम latest edition of class 4 आज हम लोग का exercise है exercise 55 जो की chapter 13 यानि unitary method का under है, तो बच्चों आप लोग देखे हैं कि हम लोग पुरा step by step solution कर रहा है इस exercise का, so don't miss any step, वीडियो को लास तक जरूर देखे, skip मत कीजिए, पुराने वीडियो नहीं देखे, तो जरूर प्ले लिस में जाके download करके check out कर ले पुराने वीडियो को, channel को subscribe कर ले, क्योंकि हर एक exercise का solution हम लोग इसमें, इसी channel में upload करने वाले हैं, तो part 1 में हम लोग कहां त तो question 8 जैसे आप देख रहा है, को unitary method का part 1 अगर आप देखे होंगे, तो हम लोग 1 by 7 solve केते हैं, अब 8 से start कर रहे, car covers, वीडियो को like, share करना ना भूले, आपका comment जरूर दे, car covers 2025 km, 25 hours, how much distance, तो क्या पुछा है, distance, तो distance मेरा जो है, हमेशा right side में रहे, जो पुछा है, और right म statement है, उसको हम सजा लेंगे, उसमें distance है 2025 km, तो distance को हम right में रखते हुए, उसको सजा लेता है, तो in 25 hours, बाखी figure है 25, तो in 25 hours, car covers, ये मेरा first sentence पन गया, ये rule है, second rule, second step क्या होगा, तो ये जो left hand side में figure है, इसको one कर देना है, क्योंकि ये unitary method है, unit मतलब one, वही से इसका naming आया है problems का, तो जो left hand वाला figure है, इसको one कर देना है, तो in one hour, therefore in one hour, car covers, कितना cover करेगा, 25 hours में जितना cover किया, उससे ज्यादा करेगा, ये कम करेगा, definitely कम करेगा, कम करना है, मतलब divide कर देना है, तो 25 से इसको divide कर देना है, ठीक है, how much distance does it cover in 18 hours, therefore, अब इसको करना से पहले, पहले इसको हम दो rough में कर लेता है, 2025 डिवाइड बाइ 25, कितना आता है, तो इसमें देखे 2025 जो है, 20 तो जाएगा नहीं, तो ये 2, यहाँ जब हमको ये पूरा लेना है, 202, तो 25 इंटो 8 जो है, is 200, तो remainder 2 आया, next 5 नीच आया, 25, तो ये हो गया, 25 एक कैंसल हो गया, तो final quotient is 81, तो एक कार कितना कावर किया, 81 किलो मेटर, 1 आवर में कावर किया है, ठीक है, right, next है, हम लोग, next पार में आता है, how much distance does it cover in 18 आवर, तो अब next step में, in 18 आवर, ये 1 आवर से 18 आवर हो गया, in 18 आवर इसको लिखना है, कार कावर, that is equal to 81, तो 1 आवर में अगर 81 किलो मेटर कावर किया है, 18 आवर्स में कितना करेगा, definitely जादा करेगा, तो जादा मतलब multiply करना है, ठीक है, तो final answer मेरा, किलो मेटर आएगा, अब हम देख लोते है, 81 इंटो 18 कितना होता है, right, तो 18 इंटो 81 अगर हम करते है, तो 1 मतलब 18 हो गया, next step 8, 8 जा हो गया, 64, right, और यहाँ पे 6 करी हो गया, 8 and 6 हो गया, 14, ठीक है, add कर लेते है, 8, 4 and 1, 5, 4, 1, 4, 5, 8, किलो मेटर, कार कावर कर रहा है, 18 आवर्स में, ठीक है, clear, तो यह simple rules आपको याद रखना है, unitary method का problem solve करने के लिए, तब आपको कभी भी कुछ प्रोब्लम होगा नहीं, right, next हम लोगा आते, question 9, offset printing machine print कर रहा है, इतना forms in, see how many forms does it print, कि अब पुछा है, how many forms, मतलब number of forms जो है, वो right में राएगा, तो first statement जो है, हम लोग सजा लेंगे, with number of forms in right hand side, ठीक है, तो हम लिख लिए है, कि in 16 hours, right, बाकी 16 hours को हम left में डाल दे, in 16 hours machine prints इतना forms, next step क्या है, इसको one कर दाना है, left hand side को, therefore in one hour, the machine कितना print करेगा, definitely इ form print करेगा, right, तो divide by 16 forms, तो अब इसको रॉख में हम लोग करके देख लेता है, 37600, इसको 16 से divide करता है, right, इसमें देखे, 03 तो जाएगा नहीं, 37 हम consider कर रहा है, तो 16 into 2, जो है, that is equal to 30, sorry, 32 हो जाएगा, मनलब 8 4, जा 32, इसके बाद remainder आया 5, अब 6 निच आया, तो 56, तो 56, अब 16 into 3 अगर हम करेंगे, तो यह हो जाएगा, 48, right, 86 हो 48, remainder हो गया, 8, अब यह 0 निच आया, 80, तो next यह 16, 5 जा 80, ठीक है, एक और 0 है, तो यह 0 आगया, ठीक है, तो इतना forms, machine print कर लेगा, एक घंटे में, 2350 forms, right, अब हम लोग next part of the problem में हाते है, next part is, how much problem it prints in, 25 hours, तो next step है, in 25 hours, यह लिगना है, the machine prints, that is equal to, एक घंटा में इतना था, 2350, अब 25 hours में कितना करेंगा, तो इपनेटली जादा प्रिंट करेंगा, तो इंटो 25, number of forms, ठीक है, अब इसको हम लोग रफमें, डीक है, 2350 इंटो 25, तो 5 0s है 0, 5 5s है 25, carry 1, 5 3s है 15, 2 हो गया 17, carry हो गया 1, right, next is में आगा, 5 2s है 10, 10 और 1, 11, ठीक है, next हम लोग इसको 2 से multiply कर रहे, 2 0s है 0, 5 2s है 10, carry 1, 3 2s है 6 and 7, 2 2s है 4, ठीक है, अब यह दोनों हम लोग आड कर लाते है, तो 0, 5 7, 7 and 1 ही तो 5 8 7 5 0, right, 5 8 7 5 0, right, 5 8 7 5 0 forms, machine print कर देगा, right, next हम लोग आ जाते है, question number 10 में, right, right, next देखे, question number 10, a factory produces, इतना horns in 12 days, how many horns it produces in 3 पे, तो how many horns, कितना, तो number of horns मेरा right side मेर आए, तो first statement को हम सजा लेते है, ऐसे, 6 advances forms in 12 days, 12 days मेरा left मेरा आ जाए रहा, तो in 12 days, factory produces 6816 horns, next step क्या है, इसको 1 कर दना है, therefore, in 1 day, factory produces, यह लिखना है, factory produces, that is equal to 6816, कितना करेगा, definitely काम करेगा, क्योंकि 12 days है, 1 day मेरे definitely काम करेगा, इतना horns तायार क्या रहा, right, on मतलब गारी में जो horn लग रहा है, तो 6, 8, 1, 6, divide by हम लोग 12 खर लोते है, तो 12 into 6 तो जाएगा ने 68, 65, 12 जा हो गया 60, remainder आगया 8, next यह 1 निचा आगया 81, right, तो 12, 6 हम लोग जानते है, इस इक्वल तो 72, remainder आगया 9, आगया 6 निचा 96, आगया 12 into 8 is equal to 96, तो यह 568 horns manufacture कर रहा है, in 1 day, single day, right, तो how much horn it produces in 3 weeks, तो 3 weeks में कितना देना है, now, 3 weeks equal to 3 into 7, that is equal to 21 days, therefore, in 21 days, क्योंकि हम day में कर रहा है तो weeks को day में पहले convert कर रहा है, तो in 21 days, factory produces, एक दिन में 568 था, तो 568 into 21 हो जाएगा, इतना horns, right, तो इसको हम लोग लिक लेता है, राफने कर लेता है, 568 into 21, ठीक है, तो 1 है, तो यह definitely 568, same number हो गया, अब 2 से कर रहा है, तो 8 2s are 16 हो गया, 6 2s are 12 and 1 13 हो गया, 5 2s are 10 and 11 हो गया, तो 8, अब 1 से एदा हो गया, 6 3s 12, 5 3s are 8 and 11, 11, 11 9 to 8 horns, it manufactures in 3 week time, तो के लेक लोग, तो आज एदा है, तो गया, तो जार्ट है, तो 25 बल, तो क्या पुछा, how many passengers, तो first sentence, जो है statement, उसको हम लोग, passengers right side में रहेगा, जो पुछा गया है, वो right side, right, so 13 bus carries 715 passengers, right, अब फुरा passengers ठीकिए, therefore, next step क्या है, इसको 1 कर देना है, so 1 bus carries carry, 715 से ज्यादा नहीं, कम होगा definitely, so divide by 13, ठीक है, इतना passenger, passenger पुरा लिखेगा, हम short में लिख रहे है, right, तो इसको हम लोग, rough में कर देते हैं, 715 divided by 13, ठीक है, 0 गयानी, 71, 13 into 5 हम लोग जानते है, 13 into 5 is 65, ठीक है, तो remainder आगया, 6, यह 5 नीच आया, तो फिर से 5 आएगा, 65 होके cancel, तो इच तो next sentence कहा है, how many passengers can be carried in 25 buses, तो therefore, 25 bus, right, 25 bus can carry, 1 bus में 55 जाता है, 25 में definitely, इसे जादा जाएगा, मतलब, multiply, right, तो 55 into 25, तो रहाप में हम लोग कर लेते हैं, 55 into 25, 5, 5 is the 25, right, next 5, 25 जाएगा, 25 जाएगा, 27, अब 2 से कर रहा, तो 5, 2 जाएगा, 10, 5, 2 जाएगा, 10, and 1, 11, तो 5, 7, 2, 1, 3, and 1, तो 13, 75 passengers can be carried in 25 buses, तो एगा, clear, right, next आम लोग आ जाता है, next question is, question number 12, तो question 12 है, car runs 285 kilometer on 15 liter, how many kilometer can it run on 20, तो कितना kilometer, तो first sentence जो है, उसका kilometer left, जो पूचा गिया है, उसको right मेर जाएगा, 285 kilometer, तो जाएगा, कितना, in 15 liter petrol, car runs 285 kilometer, तो जाएगा, in 1 liter petrol, car runs, कितना, 285 से, definitely कम होगा, तो divide by 15 kilometer, ठीक है, राफना हम लोग इसको, कर लोग लोगता है, 285 divide by 15, तो 15, वन ही ताइगा, तो ये 15 होगया, 15, 2 ही जाएगा, तो रेमेंडरे आगा 13, प्रेमेंडरे अगया 13, तो 15, 9 ही जाएगा 135, तो इसको, 19 kilometer, ये बस ये गारी जारा है, in 1 liter petrol, तो ये, 22 liters में कितना जाएगा, so in 22 liter the petrol, the car will run 19 into 22, definitely 1 liter में जितना जा रहा है, 22 liters में उससे काफी जादा जाएगा, so multiply हो जाएगा, so 19 into 22 अगर हम करते है, right, इसको पूसते है, right, तो 22 into 19, तो 9 2 से हो गया 18, 1 8 हो गया, 9 2 से 18 and 1 19, 1 98, 1 से हो रहा है, 22, right, 8 हो गया, 9 plus 2 हो गया, 10 11, 1 केरी 2 and 4, so this is equal to 418 kilometers car can run on 22 liters of petrol, right, next हम लोग आ जाते है, question number 13 में, so question 13 है, annual rent, annual rent मतलब 12 months, right, 1 year में 12 months, annual rent is, इतना, what is the rent for 17 months, तो बोला है, rent, तो rent मेरा, right में रहेगा, ठीक है, तो rent 58500, right, so यहां लिखना है, for 12 months, rent is, इतना, right, therefore for 1 month, rent will be equal to, कितना होगा, definitely कम होगा, 12 months में जितना है, 1 month में उसे कम होगा, तो divide हो जाएगा, ठीक है, तो 58 हम लो ग्राफ में कर लाते है, 58500, divide by 12 कर दाते है, तो 12 तो 5 तो जाएगा नहीं, 58 जाना है, right, तो 12 इंटो 4 हो जाएगा, 48, right, remainder होगा 10, अब निच्छे हागा 5, तो होगा 105, right, तो 12 इंटो 8 हम जानते हैं, 96, right, 105 हम जानते हैं, 96, 4 and 5 होगा 9, remainder, next 0 होगा 90, right, so 12 इंटो, next 7, so 7, 12 होगा 84, remainder होगा 6, 0 होगा 60, so 12 इंटो 5 होगा 60, cancel out, तो finally I am getting rupees 4875, which is rent for 1 month, ठीक है, तो next, what is the rent for 17 months, therefore, for 17 months, rent will be equal to कितना है, 1 month का जितना है, उससे जादा होगा, multiplied by 17, so 4875 into 17, हम लोग करके देख लेता है, multiply by 17, तो 7, 5 हो 35, 7, 7 हो 49 and 3 होगा 52, carry 5, 7, 8 हो 56, 56 and 5 होगा 61, carry 6, 7, 4 हो 28, 28 and 6 is 34, right, next हम लोग 1 से कर रहा है, तो 1 से हम लोग 4, 8, 7, 5, ठीक है, अब इसको add कर देंगे, तो 5 आगया, निचे 7, 7 and 1, 8, 8 and 4, 12, carry 1, 4 and 4, 8, तो rent में धा, for 17 months is 8, 28, 7, 5, ठीक है, clear, तो यह rule आप फॉलो कीजए, तो देखे, कभी आपको problem नहीं होगा, unitary methods का problem में, right, जो पूछा गया है, उसको हमेशा right में राखना है, last question of the exercise is question number 14, right, तो question 14, यह हम लोग आ जाते है, question 14 है, worker earns इतना in 8 days, how much did he earn in 3 days, तो how much did he earn, तो earning मेरा right में राखना हैगा, तो rupees 1080, तो in 3 days, यह sorry, first sentence में 8 days, so in 8 days, worker earns, sorry, worker है न, workers नहीं होगा, worker earns, rupees 10, therefore, in 1 day, next step है, इसको 1 करदाना, left hand राखना, worker earns, same चीपली किये, rupees 1080, definitely 1 day में काम earning होगा, तो divide by 8 हो जाएगा, ठीक है, तो यह हो जाएगा, 1080, divide by 8, ठीक है, अब हम लोग 1 जाएगा नहीं, तो 10 लेना है, 8 into 1 is equal to 8, remainder 2, 28 होगा, 8, 3 होगा, 24, remainder 4, 0, 40, and 8, 5 होगा, 40, ठीक है, so 135 rupees is earnings in 1 day for the worker, तो फो जाएगा, हाँ मुच दीक है, हाँ मुच दीक है, हाँ मुच दीक है, in 3 days, तो therefore, in 3 days, worker earns is equal to rupees 135, 35 into 3, ठीक है, तो इसको रॉफ मुच दीक है, 135 into 3 कितना होगा, 5 3s are 15, 3 3s are 9 and 1 10, 3 and 1 4th, rupees 405, ठीक है, तो इस दीक है, तो बच्च दीक है, तो बच्च दीक है, तो बच्च दीक है, तो बच्च दीक है, अगर आपको exercise solution, step-by-step अच्छा लगा है, जरूर चैनल को subscribe कर ले, and stay tuned for our future videos, thank you for watching, Hello बच्चो, तो आज के, इसमें हम लोग बता रहे हैं कि आज Class 4 का Mathematics का New Composite Maths का पूरा solution, R.S. Agarwal का दीज हो चुका है, coupon book से, और इसमें पूरा step-by-step solutions, all chapters का किया हुआ है, जितना भी shortcuts, methods है, हम लोग इसमें पूरा बताया है, तो इसमें देखिए है, contents में पूरा 1 से लेके, question chapter 20 तक का भी पूरा solution किये है, step-by-step दिया हुआ है, एक पहले इसका exercises दिया हुआ है, जिसे आपको पूरा exercise questions मिल जाएगा, जो आप खुद भी solve कर सकते हैं, उसके बाद आपका solutions में देखिए, पूरा step-by-step solutions इसमें दिया हुआ है, हर एक step कैसे आया है, वो भी इसमें दिखाया हुआ है, जैसे इसमें आप देखिए, इसमें पूरा plus-minus हर एक step का solution दिया हुआ है, इसमें multiplications का भी हर एक step दिखाया हुआ है, तो पूरा step-by-step दिखाया हुआ है, जो questions से उसको करके rough work में भी कैसा आया है वो भी दिखाया हुआ है और visuals में भी आपका drawings करके fractions का जैसे है यहां पे दिखाया हुआ है कहा क्या कितना fractions है तो आपको पूरा आसानी होगा हर एक step देखने में divisions यह units का problem से इसको भी दिखाया हुआ है इसमें हम कुछ-कुछ page दिखा रहा है जैसे factors and multiples का भी questions दिया हुआ है chapter class 4 का इसमें exercise landing का हर एक का इसमें ऐसे solutions किया हुआ है और इसमें rough में भी करके दिखाया हुआ है कि आपका कैसे हर एक step आया है तो आपको पूरा समझने में भी आसानी होगा इसमें यह देखे decimals का भी details solution इसमें किया हुआ है इस chapter में यह money का chapter दिखा रहा है तो money का chapter में भी देखे हर एक question का इसमें पूरा details में दिया हुआ है rough work करके भी दिया हुआ है तो आपको एक दम समझने में पूरा clarity रहेगा तो बच्चों इसमें हम लोग कुछ-कुछ pages दिखा रहे है यह पूरा book आपका Amazon में available है link दिया हुआ है description में तो जरूर link में यह आपका book का link है description में भी दिया हुआ है class 5 का भी solutions है उसके साथ-साथ class 4 का भी आप निकल चुका है तो link को भी जाके आप पूरा book देख सकते हैं और अगर आप kindle का member है तो इसमें आप पूरा free में book को पर सकते हैं Thank you